आप सभी को एक स्वर में पढाम करता हूँ ये मेरी साधना है और एक सोध पूर रचना है जिसको लिखने में छे साथ महीने लगे चंदोली का एक द्रिश आपके समक्ष रखने की कोशिश दिल तक पंक्तियां पहुँचे तो आशिरवाद दीजेगा कि धान का हूँ मैं कटोरा देखो प्रीति के रीति की बॉली हूँ मेरी कोख में बीर है पलते जनपत मैं चंदोली हूँ मेरी कोख में बीर है पलते जनपत मैं चंदोली हूँ यह सहीदों की धरती बिधायक जी अच्छी तरह जानते हैं आपने तो वह काम भी किया है जो जनपत के लिए अभी तक तक अकेला ऐसा काम है सहीदों जो देश के सिमाओं पे गुर्बान हो जाते हैं उनके लिए आपने बड़ी रेलिया कराया और हमारी इस जनपत के लोग चैनित हुए और देश की सेवा कर रहे हैं लेकिन वह बात जब हमें धानापूर की घटना याद आती है गूज उठी लंदन की सभा में ऐसा वो प्रतिकार किया वाँ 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 जोड़ात आलिया आपकी एक वाँ मिले तो जन्फिन पढ़ने के लिए कि धनापूर की पीर भूमी जब थाने में अंगार किया गूज उठी लंदन की सभा में ऐसा वो फ्रतिकार किया स्वतंत्रता के मुरादियों में देश भक्ति का थाउन मान मत भी आएगी समर में इसका न थाउन हे विशाड मैं मुक्ति धाम के रूप में देखो गंगा तट पे नरोली हूँ मेरी कोग में भीर है पलते जन पत मैं चंदोली हूँ बहुत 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 अचा जब यह सब्य के फूल हैं जिसके लिए पुरी दुनिया में हमारा जनपत जाना जाता है उसकी बात करता हूँ कि चंद्र कांता और नोगण का इतिहास मेरी धरुहर है राजदरी और देवदरी का द्रिश बड़ा मनुहर है राजदरी और देवदरी का द्रिश बड़ा मनुहर है जगेश्वरनात का धाम यहाँ सब की पीड़ा हर लेता है लटिपसाह का बांद यहाँ मन को हर्षित कर देता है और बहुत महत्मुन बात जो यहाँ से थोड़ी दूर पे है साइद कोई जानता होगा मैं ये अपने गीतों के माध्यम से रखना चाहता हूँ मैं चंद्रिप्रभा और कर्म ना सके संगम पास धरोली हूँ जिन्दा बात जो महत्मुन हुई है उसका जिकर करना चाहता हूँ और जिसकी बात किये बिना एक गीत अधूरी हो जाएगी किना याम की तपोभू में अरभूत कली ए इतिहास हूँ है पश्चे वाहिनी के तट पर वालिनकी के साथ हूँ हूँ है संदावाद प्रकास स्यादो जी जो हमारी बड़े जीज़ है यह चंदोली पर्श्यमवाहिनी कौन नहीं जानता जहां सजा है बाग तयालिक देखो पावन धरार मौली हूँ मेरी कोख में बीर है पलते जन्पत मैं जन्दोली हूँ और अंतिम बात इस बात के साथ किये धरती बीरों के साथ सांसमतिक व्यक्षियों की रही है उनकी बात कहते हुए अधर्णी भर्द यहां बैठे है आपके पिता जी पुर्विधायक सद्धे राजित प्रशार यादो जी जो उनकी सोच थी उनकी सोच की वज़े से उनका जिक्र मैंने गीत में किया है कि कला सहित संगीत से अपना नाता बहुत फुराना है विद्याधरी कैलाश नामवर गिरजा का ये घराना है विद्याधरी कैलाश नामवर गिरजा का ये घराना है बहुत कम लोगों को पता होगा गिरजादेवी थुमरी गाई का यहीं चक चक शोहतवारे चक की पैदा हुई सकल्डिया में पली बढ़ी और देश का नाम रोशन किया उचंदोली की माटी विद्याधरी कैलाश नामवर गिरजा का ये घराना है कमलपती की कर्म भूमी और राजित का यह सासू हूँ मैं जो भी मेरी गोद में रहते सब जन का विश्वास हूँ मैं मैं सीच रही हूँ मैं सीच रही हूँ इस उपवन को गंगा थारा भूपाली हूँ मेरी कोख में बीर है पलते जन पाद मैं चन तोलूँ जोरदार तालिया, जोरदार तालिया आपके पहुंचें वह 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 क्या बात है, वह वह जब भे बाओजी का नाम आता है और भईया गर उपस्तित होते हैं हम दोनों लोग भाउ जाते हैं कि ऐसा पल गुजरा है बाउजी के साथ वास्तों में आज के लिए नजीर कहे जाएंगे राजित प्रशाद यादो जी जो ऐसे कर्मठ और इमानदार राजनेता विधायक जी तो अच्छी तरह जानते हैं तो समय बहुत हो चुका है वैसे समय रहतत कुछ और सुनाता लेकिन बस इन्ही चनपंक्तियों के साथ आपने इतना सम्मान दिया मान दिया और आप बहुत अच्छे रंग से सुनें आप सभी को एक बर पुना बहुत बहुत पर नम शादुआ रंग